नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का। बिहार ITI की परीक्षा के लिए Online Apply हो रहा है पाँच मार्च पाँच अप्रैल 2022 से। तो जैसा कि ITI क्यों ज़रूरी है, ITI क्यों लोग करते हैं? ITI का मतलब होता है आपको जो टेक्निकल डिग्री होता है, जैसे कि फीटर का हो गया, इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग टाइप का होता है, डिप्लोमा डिग्री होता है ये ITI. तो आप लोग ITI का फॉर्म जरूर भरें। ITI का बहुत ही डिमांड हो रहा है आजकल के आजकल समय में, मतलब जॉब का तो जानते ही हैं कि बहुत प्रॉब्लम चल रहा है। तो ITI के लिए तो बहुत अच्छा है, ITI वाले स्टूडेंट के लिए तो काफ़ी दरवाजे खुले होते हैं, रेलवे में, मेट्रो में, मेट्रो वाले में, मतलब ये गवर्नमेंट वाले में अगर जॉब, गवर्नमेंट जॉब जो करना चाहते हैं या जो प्राइवेट सेक्टर में भी इसका बहुत ही डिमांड है। गवर्नमेंट जॉब में या प्राइवेट सेक्टर में भी इसका बहुत डिमांड है ITI का। तो सबसे पहला बात है कि ITI की हम लोग तैयारी कैसे करें, मतलब जो एक ही बार में हम लोग का निकल जाए और हम लोग अपना ITI कॉलेज, कोई भी अच्छा सा ITI कॉलेज में अपना दाखिला ले सकें। तो ये Bihar ITI online apply मतलब जो गवर्नमेंट करवाती है, जो कॉलेज कॉलेज जितना भी बिहार ITI का कॉलेज है उसमें आप लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप टेंथ पास हो चुके हैं, ट्वेल्थ पास हो चुके हैं तो आप आराम से इसको भर सकते हैं। तो फॉर्म कैसे भरना है वो मैंने पिछले वीडियो में बता चुका है, बता चुका हूँ, तो आप जाकर उसे देख लीजिएगा, ठीक है। तो लिंक लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। चलिए, तो बिहार ITI की परीक्षा हम लोग कैसे आ, मतलब कैसे तैयारी करें कि हम लोग का जल्दी जल्दी में मतलब exam में हो जाए, तो मतलब अच्छा मार्क्स आए। तो 300 मार्क्स हो गया का ITI, मतलब बिहार ITI की परीक्षा 300 मार्क्स का होता है। उसमें डेढ़ सौ प्रश्न पूछे जाते हैं, यानी सभी दो दो मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं। गणित के 50, विज्ञान के 50 और जनरल नॉलेज के 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और इन सब क्वेश्चन के लिए आपको दो घंटा पंद्रह मिनट, और सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव होते हैं, ठीक है, सारे क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव होते हैं। चलिए, तो जैसे कि जान रहे हैं कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट डेट पाँच अप्रैल 2022 से स्टार्ट हो चुका है। तो आप लोग जाइए अप्लाई कीजिए अच्छा से। अंत इसका लास्ट डेट है दो मई 2022 तक, यानी दो मई 2022 तक आप लोग Online Apply कर सकते हैं, ठीक है। और पेमेंट का डेट है थ्री मई 2022। और एडिटिंग, यानी आप मान लीजिए कि फॉर्म भरते समय कुछ गलती कर दी और बाद में आपको याद आया कि नहीं हम तो कुछ गलती कर दिए थे, तो आपके लिए एडिटिंग के लिए फॉर्म का मतलब एप्लीकेशन फॉर्म एडिट करने के लिए चार मई 2022 से सात मई 2022 तक पोर्टल खुलेगा और आप उसमें जाकर आप आराम से एडिट कर सकते हैं फॉर्म, अगर गलत हो गया होगा तो।
और इसका जो एडमिट कार्ड आएगा सत्रह मई को आएगा और exam डेट है उनतीस मई को। तो अब हम लोग जानते हैं कि इसका सिलेबस क्या है, exam pattern क्या है। exam pattern आपके मैथ फिफ्टी मार्क्स के फिफ्टी क्वेश्चन होते हैं और मार्क्स हंड्रेड का, यानी सभी ये दो दो मार्क्स का होता है। साइंस भी दो मार्क्स का होगा, यानी फिफ्टी क्वेश्चन होंगे, दो दो मार्क्स के होंगे, यानी हंड्रेड मार्क्स के होंगे। और जनरल नॉलेज भी फिफ्टी क्वेश्चन होंगे और दो मार्क्स के होंगे, यानी हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन होंगे। यानी टोटल आपका थ्री हंड्रेड का क्वेश्चन होगा और डेढ़ सौ मार्क्स का क्वेश्चन, डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे और थ्री हंड्रेड मार्क्स का टोटल आपको ये क्वेश्चन पूछा, मार्क्स का पूछा जाएगा। अब आते हैं कि इसका सिलेबस क्या है। तो आप सिलेबस देख के एकदम घबराइए मत कि भाई इतना पढ़ना पड़ेगा, नहीं इतना नहीं पढ़ना पड़ेगा। आ, मैं आपको बताऊंगा कि किस ढंग से पढ़े, कैसा strategy रखें कि आप लोग का जल्दी से ही आ, मतलब इतना कम समय में आप अच्छा तैयारी कर सकें। तो आप इसके लिए आ, थोड़ा वेट कीजिए, इसके बाद पहले सिलेबस के बारे में बात कर लेते हैं, उसके बाद आगे हम बताएंगे क्या strategy रखना है, कैसे पास करना है। चलिए आइए। तो जैसा कि आप नाइन्थ टेंथ में जो पढ़े हुए हैं ना चैप्टर, थोड़ा बहुत एलेवन ट्वेल्थ का भी कुछ क्वेश्चन सब है आता है। एलेवन ट्वेल्थ का सेट थ्योरी हो गया, परमुटेशन कॉम्बिनेशन, ये सब रहता है, तो वो सब ज़रूरत नहीं है। नाइन्थ टेंथ में जो पढ़े हुए हैं वही सब रहता है नॉर्मली क्वेश्चन सब, तो आप पढ़ चुके हैं, इसलिए ज़्यादा आपको दिमाग लगाना नहीं होगा। कुछ कुछ जो चैप्टर होंगे उसको थोड़ा सा देख लेना होगा। तो इसके लिए ये सब बहुत ही काफ़ी अच्छा है। तो बिहार ITI में जो मैथ का जो सिलेबस है वो क्या है, ट्रिग्नोमेट्री है, ज्योमेट्री है, APGP, coordinate geometry, probability, permutation combination, statics, मतलब सांख्यिकी, सेट थ्योरी हो गया, mensuration, set theory eleventh class में पढ़ना है, mensuration, polynomial, log, number system, ratio and proportion, ये संख्या पद्धति हो गया, अनुपात समानुपात, प्रतिशत, लाभ हानि, ये एस आई सी आई यानी चक्रवृद्धि ब्याज, साधारण ब्याज, टाइम एंड डिस्टेंस हो गया, work and time, L C M S C F, average, pipe and cisterns, complex number, sequence, quadratic equation, vector algebra, differential equation, ये सब आपको पढ़ना है। तो कुछ चैप्टर इलेवन ट्वेल्थ के हैं, लेकिन उसे ज़्यादा कुछ हार्ड क्वेश्चन पूछा नहीं जाता है, सब फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन सब होता है। तो अगर आप फार्मूला याद रहेगा आपको तो जल्दी से आप फिफ्टी में फिफ्टी अटैम्प्ट कर सकते हैं मैथ का। तो चलिए अब आगे देखते हैं क्या सिलेबस है। चलिए, तो फिजिक्स का सिलेबस यानी जो साइंस का जो सिलेबस है वो फिजिक्स में आपको क्या क्या पढ़ना है, मेजरमेंट जो नाइन्थ टेंथ में पढ़े हुए हैं सेम चीज़ वही सब है। मेजरमेंट है, ग्रेविटेशन है, मोशन एंड रेस्ट है, वर्क एनर्जी एंड पावर है, साउंड एंड वेव मोशन है, प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर है, लाइट है, इलेक्ट्रिसिटी, मैग्नेट, इलेक्ट्रॉनिक्स, हीट, सारा देखिए एक आता है लूसेंट का जनरल साइंस, लूसेंट का जनरल साइंस आता है, ठीक है, जनरल साइंस अगर आप उसको भी पढ़ लीजिएगा तो ये सारा आपका कवर हो जाएगा, ठीक है। लूसेंट का जनरल साइंस आप लोग खरीद लीजिएगा, अगर नहीं है तो तो ख़रीद लीजिएगा और उसमें से ही पढ़ लीजिएगा। सारा चैप्टर उसमें दिया हुआ है, सारा टॉपिक दिया हुआ है, एक एक मार्क्स का क्वेश्चन तो ही रहता है, मतलब दो दो मार्क्स का क्वेश्चन रहता है, लेकिन ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन रहता है, तो उसमें उसको पढ़ लीजिएगा ना तो वही आपका काफ़ी हो जाएगा। और इसमें तो जानते ही है नॉन मेटल, मेटल, धातु अधातु, पीरियोडिक टेबल हो गया, रेडॉक्स रिएक्शन हो गया, mole concept, radioactivity, matter and its atomic structure, ये सब ज़्यादा पढ़ना नहीं है। आप सोचिएगा कि सिलेबस इतना है तो अगर एक एक चैप्टर रोज़ पढ़िएगा आप, मतलब अभी बहुत कम समय बचा हुआ है और इसका जो सिलेबस है इतना लंबा है, वो शुरू से ही अगर तैयारी करते हैं तो ठीक रहता। लेकिन जो अभी सोचे हैं टेंथ पास करने के बाद कि नहीं हमको iti करना है, तो वो लोग किस तरह से तैयारी करें उसके बारे में, तो उसके लिए तो सिंपल सा मैं कहूँगा कि वो लूसेंट का जनरल साइंस खरीदे और आराम से ये सारा जो चैप्टर है उसको पढ़ जाए, बस सीधा। हाँ कोई बात नहीं है, सिर्फ रटना है आपको, बस समझना भी है, रटना नहीं है, सिर्फ समझना भी है उसको अच्छा से। तो उसके लिए तो आपको क्लास करना होगा। अगर आप क्लास करना चाहेंगे तो मैं करा दूंगा online class, online class करा दूंगा, ठीक है। चलिए अब जीके में, हाँ जीके के लिए भी सीधा बात है, लूसेंट का जीके खरीदिए, लूसेंट का जीके आता है उसको खरीदिए और ये सारा चीज़ पढ़ जाइए, सारा चीज़ पढ़ जाइए। क्या है, फेमस डेज एंड डेट्स होगा, इंडियन हिस्ट्री होगा, फिजिक्स वाला जो फिजिक्स पढ़े हुए वही चीज़ है, बेसिक जीके हो जाएगा, स्पोर्ट्स के बारे में होगा, फेस्टिवल्स के बारे में होगा, हिस्ट्री, कल्चर, ट्रेडिशन, ये सब काफ़ी मतलब फेमस बुक्स एंड ऑथर्स, ये सब इन्वेंशन, आविष्कार, आविष्कारक, ये सब सारा लूसेंट के जीके में दिया हुआ है, सारा रट जाइए आप बढ़िया से, कोई दिक्कत नहीं होगा, सारा रट जाइए तो आपको अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। और सबसे बड़ी बात है ये, चलिए तो जैसे कि मैं, मेरा एक कोचिंग चलता है, उसमें आप ऑनलाइन या ऑफलाइन, ऑफलाइन तो नहीं आ सकते हैं बहुत सारे बच्चे, तो online class मैं ज़्यादा कराता हूँ। तो ऑनलाइन अगर कोई नाइन्थ और टेंथ का स्टूडेंट है वो लोग भी क्लास कर सकते हैं, इलेवंथ ट्वेल्थ का कोई स्टूडेंट है वो भी कर सकते हैं, पीसीएम यानी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ करना चाहते हैं, बहुत कम फीस में आराम से कर सकते हैं। ITI, polytechnic, bank, SSC, CTET and others. Three days का डेमो है, अगर पढ़ाई अच्छा लगा तो पढ़िए, ना तो चलिए ठीक है। स्टडी मटेरियल आपको मिलेंगे, वीकली और मंथली टेस्ट होता है, special focus on weak students. ये मेरा चेहरा है, कोई दिक्कत नहीं है, चलिए कोई बात नहीं है, प्रॉब्लम नहीं है। ये मेरा नाम मनीष कुमार हो गया और मैंने बीएससी और एमएससी मैथ्स से ऑनर्स किया हुआ है। तो अगर आप लोग online class करने के इच्छुक हैं तो इस नंबर पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, और या कॉल करिए, कोई दिक्कत नहीं है, कॉल कर सकते हैं। तो गुड न्यूज़ ये है आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ आप लोग के लिए मैंने ये रखा है कि अगर कोई लोग iti का क्रैश कोर्स, क्रैश कोर्स मतलब हो गया कि एक मंथ में इस पूरे सिलेबस को कवर करना, ठीक है, यानी अगर कवर करना चाहते हैं ऑनलाइन, ऑनलाइन करना चाहते हैं कोई, तो आप कांटेक्ट कीजिए, इस नंबर पे आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। आप नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, फिर उसके बाद online class किया जाएगा। तो मैंने ऑनलाइन थर्टीन अप्रैल से स्टार्ट करने का सोचा है। अगर आप लोग आइएगा, ज्वाइन कीजिए, तो मैं आप लोगों को करवाऊंगा क्लास थर्टीन अप्रैल से। बस हाँ, मतलब आपको ज़्यादा कुछ तैयारी करना नहीं है, बस आप लीजिए लूसेंट का जीके खरीद लीजिएगा। लूसेंट के जीके में ही आपका साइंस भी मिल जाएगा, तो अलग से आपको जनरल साइंस खरीदने की जरूरत नहीं है। जनरल साइंस खरीदेगा तो अच्छी बात है, खरीद सकते हैं। एक जनरल साइंस भी आता है, लूसेंट का ही आता है, ठीक है। जनरल साइंस, जनरल साइंस का बुक आता है और लूसेंट का जीके आता है, और एक प्रैक्टिस सेट खरीद लीजिएगा अरिहंत का, ठीक है। अरिहंत का प्रैक्टिस सेट खरीद लीजिएगा या प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन बैंक खरीद लीजिएगा, प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन बैंक खरीद लीजिएगा और अरिहंत का प्रैक्टिस सेट खरीद लीजिएगा, नहीं तो बुक खरीद लीजिएगा कोई। लेकिन हम ज़्यादा बुक खरीदने के लिए नहीं बोलेंगे आपको, सिर्फ लूसेंट का जीके खरीदिए और एक या तो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बैंक खरीद लीजिए, नहीं तो आप अरिहंत का प्रैक्टिस सेट खरीद लीजिए, बस वही काफ़ी है अभी तत्काल के लिए, जो वन मंथ में कंप्लीट करना चाहते हैं वन मंथ में। तो तेरह अप्रैल से सत्ताईस मई तक, ठीक है, सत्ताईस मई तक आपका क्लास चलेगा, ठीक है, क्लास चलेगा वन मंथ, ठीक है, क्योंकि बीच में संडे आता है और कुछ काम वगैरह से छुट्टी वगैरह भी मिल सकता है, तो वन मंथ का ही हम लोग टारगेट रखे हुए हैं, टारगेट रखे हैं। तो आप आइए, पढ़िए, online class करके देखिए, और अच्छा लग रहा है तो आगे कंटिन्यू कीजिए। फी बहुत कम है, ज़्यादा फ़ी नहीं रखे हैं, बस आप आठ सौ रुपये पर मंथ, आठ सौ रुपया एक कोर्स के लिए दे दीजिएगा, iti के लिए आठ सौ रुपया क्रैश कोर्स के लिए आप दे सकते हैं, ठीक है। तो आइए पढ़िए, पढ़ के देखिए कैसा लग रहा है, और मैं गारंटी, गारंटी लूँगा, जी हाँ मैं गारंटी लूँगा कि आप लोग अच्छा मार्क्स लेकर आएंगे। जी हाँ, गारंटी लूँगा कि आप लोग अच्छा मार्क्स लेकर आएंगे और आपका कहीं ना कहीं किसी कॉलेज में ज़रूर आपका एडमिशन हो जाएगा, मतलब पास करना होगा, ऐसा बात नहीं है, ठीक है। चलिए, तो मैं जैसे जैसे आपको बोलूँगा पढ़ने के लिए, बस उस तरह पढ़ना है आपको। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस पर भी आपको जो समय समय पर मैं वीडियो डालता रहूँगा, आपका मार्गदर्शन करता रहूँगा। तो आप आइए, चलिए, ठीक है, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।